हेलो एवरीवन, आज है 30 जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं अदानी ग्रुप की दो ऐसी कंपनियों के बारे में जिसने अभी भी रिकवरी नहीं दिखाई है। पहला है Adani Transmission और दूसरा है Adani Total Gas. देखिए, अदानी ग्रुप की ये दो कंपनियां ऐसी है जिसने हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद एक बड़ा लोभ बनाया तो था, लेकिन अभी भी वहां से ये उभरी नहीं है। जबकि बाकी कंपनी के बारे में अगर हम बात करें, जैसे कि अदानी एंटरप्राइज की बात करें तो 1100 पे गया था, लेकिन आज ये 2400 के आसपास ट्रेड कर रहा है, डबल हो गया उससे भी ज़्यादा। अगर बात करी जाए अदानी विल्मर की तो ये साढ़े तीन सौ रुपये से भी नीचे गया था, आज 410 पे है, डेफिनेटली भागा ज़रूर है ये। अदानी पावर भी देखे तो 145 तक गया था, आज 250 पे है, डेफिनेटली बहुत बड़ी रफ्तार दिखाई है वहाँ से। अदानी पोर्ट की बात करें तो ये तो भैया बहुत अच्छी तेज़ी दिखा चुका है, ये ये साढ़े चार सौ पे गया था, आज साढ़े सात सौ पर है, तो ये तो पूरा रिकवर कर चुका है। और अदानी ग्रीन भी अगर हम देखें तो साढ़े चार सौ का ये भी था, साढ़े नौ सौ पे ट्रेड कर रहा है, तो तेज़ी यहाँ पर भी है। अंबुजा भी अगर आप देखो यहाँ पर तो तीन सौ तीस रुपये के आसपास था, आज चार सौ छब्बीस का है, तेज़ी है। लेकिन दूसरी ओर ट्रांसमिशन की अगर हम बात करने जाए तो ट्रांसमिशन का शेयर छः सौ चालीस रुपये के आसपास का था, कोशिश करी, अटेम्प्ट करा, ग्यारह सौ रुपये के ऊपर पहुंचा, लेकिन उसके बाद अभी भी अगर आप देखो तो लगातार एक डाउनवर्ड्स है ये। सेम चीज़ अगर हम गैस को लेकर देखें तो इसने तो बिल्कुल भी मूव दिया ही नहीं है। गैस आप देखिए छः सौ पचहत्तर पे था, बल्कि ये तो और नीचे गया है वहाँ से, तो गिरावट है यहाँ पर। तो बातचीत करेंगे कि भैया कंपनी में चल क्या रहा है, मौके हैं कि नहीं, और पूरे अदानी ग्रुप में क्या चल रहा है। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो अदानी गैस और ट्रांसमिशन गिरावट तो है, लेकिन साथ ही साथ साथ बीच में कुछ अच्छी खबर भी आई थी, जैसे कि कल की ही खबर थी कि भैया जी क्यू जी पार्टनर्स ने दोबारा स्टेक खरीदा है यहाँ पर अदानी ग्रुप में। पहले भी इन्होंने काफ़ी बड़ी क्वांटिटी खरीदी थी, जिसके चलते बहुत बड़ी तेज़ी देखने को मिली थी, और जी क्यू जी पार्टनर्स की बाइंग के बाद ही अदानी में एक अच्छी रफ्तार लौटी थी, वरना उससे पहले अदानी का शेयर लगातार गिर ही रहा था। यहाँ पर अगर हम बात करें तो दूसरे ट्रांजेक्शन में उन्होंने अदानी ग्रीन में खरीदारी करी है और एंटरप्राइज में खरीदारी करी है, दो बड़ी ब्लॉक डील्स हुई है। लेकिन आज की जो गिरावट है उसमें एक बड़ी ब्लॉक डील हुई है, जिसके चलते Adani Transmission में गिरावट आई है। और ये ब्लॉक डील्स ये बहुत बड़ी है, 3.20% की इक्विटी है अराउंड, और ये इकोनॉमिक्स टाइम्स की रिपोर्ट है, जिसके चलते आज गिरावट आई है। A strong volume action was seen in Adani Transmission share posted the deal with more than 4.2 crore shares trading on NSE। तो ये बहुत बड़ी बात है, वह तकरीबन 4 करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर एनएसई में ट्रेड होते नजर आए, मतलब बहुत बड़ी ब्लॉक डील यहाँ पर नजर आई। और अगर हम रुपीज़ में कन्वर्ट करें तो 3,235 करोड़ के आसपास का ये अमाउंट बन रहा है।
और आज इसी की वजह से गिरावट है, वरना अगर ट्रांसमिशन की मैं बात करूं तो भैया तेज़ी बनी थी यहाँ पर, आप देखो साढ़े सात सौ पे था, तेज़ी बन रही थी यहाँ पर, सात सौ पचहत्तर पे गया, लेकिन वापस गिरना शुरू हो चुका है। हालांकि इससे पहले बड़ी रफ्तार आई थी, आठ सौ पैंतीस पे गया, लेकिन उसके बाद लगातार गिर ही रहा था। और अभी भी देखा जाए तो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद एक बड़ी रफ्तार आई ज़रूर थी, लेकिन उसके बाद लगातार ये गिर रहा है और अभी भी संभल नहीं रहा है। और सिर्फ Adani Transmission ही नहीं, अदानी गैस को लेकर भी अगर आप देखो तो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद जो लो बना था ये अब तो उससे भी, भी नीचे ट्रेड कर रहा है। लेकिन अभी एक अच्छी खबर यहाँ पर भी आई है कि Adani Total Gas जो है वो बीस हज़ार करोड़ रुपए इन्वेस्ट करने वाले हैं आने वाले आठ से दस सालों में, जो कि भैया अपने एक्सपांशन की तरफ है ये, ठीक है। तो अट्ठारह से बीस हज़ार करोड़ रुपए रेज करेंगे और इस पैसों का इस्तेमाल किया जाएगा भैया शहर शहर में नए नए सीएनजी पंप खोलने में। और कल भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि एक हज़ार आठ सौ जितने नए स्टेशन खोलने का इनका प्लान है ज़रूर यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए तो company retail CNG to automobiles and pipes gas to household kitchen for cooking purpose in 52 licenses over cover 124 districts of the country. It has 460 CNG station in the country and about 7 lakh consumer of its piped cooking gas. देखो घर में जो गैस आती है जिसका हम भैया खाने बनाने में इस्तेमाल करते हैं वो तो है ही, लेकिन इनके तकरीबन चार सौ सात C N G station भी है। और अब इसके एक्सपांशन की भी बात हो रही है कि भाई और बड़े पैमाने पर सी एन जी स्टेशन खोले जाएंगे। इसके अलावा और बड़े डिस्ट्रिक्ट्स में लाइसेंस कंपनी लेगी और वहाँ पर बड़े पैमाने पर अपना जो कारोबार, अपना जो बिज़नेस है उसको फैलाएगी ये। और ये एक अच्छी बात है, अच्छी खबर है ये, ठीक है, कि अगर ऐसा करते हैं तो अच्छी खबर है ये। और फंडामेंटल तौर पे देखें तो दोनों ही कंपनी वीक नज़र आ रही है। Adani Transmission की अगर हम बात करने जाए तो यार देखो इसका भी जो पी रेशियो सेवेंटी टू का है, मुझे लगता है कि अब ये थोड़ा सस्ता हो रहा है, ठीक है, क्योंकि देखो अदानी ग्रुप का पी रेशियो सौ से नीचे रहना मेरे हिसाब से अच्छी बात है अभी के लिए, ठीक है, क्योंकि सारी कंपनियों के, ज़्यादातर कंपनियों के पी रेशियो सौ से ऊपर ही देखने को मिल रहा है। हालांकि अदानी पावर का काफ़ी कम है। यहाँ पर इसका मार्केट कैप 91,000 करोड़ से भी ज़्यादा का देखने को मिल रहा है। कंपनी के बारे में अगर हम बात करने जाए तो कंपनी के रेवेन्यू में कोई उतनी बड़ी तेज़ी नहीं आई है पिछले कुछ क्वार्टर्स में। आप देखो ऑलमोस्ट उतने ही है, इवन थोड़ा सा कम हुआ है दिसंबर के मुकाबले मार्च में 3,355 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू रहे। और प्रॉफिट भी देखा जाए तो कम हुआ है, 390 करोड़ ही रहा, जो कि इससे पहले के क्वार्टर में 475 करोड़ था, तो डिक्लाइन आया है। हालांकि उससे पहले के क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो अच्छा भी लगेगा आपको, अच्छा भी लगेगा आपको अगर उससे पहले के क्वार्टर से कंपेयर करते हो तो। अब बात करेंगे हम शेयर होल्डिंग की, तो प्रमोटर के पास 71.65% की होल्डिंग है। अब यहाँ पर देखिए दिसंबर तक 74.19% की होल्डिंग थी। जीक्यूजी पार्टनर्स ने बड़ी क्वांटिटी खरीदी यहाँ पर मार्च क्वार्टर में। अभी और क्वांटिटी यहाँ पर बेची गई, जैसे कि बहुत बड़ी ब्लॉक डील हुई, आज ही खबर आई है। तो जब जून में डेटा अपडेट होगा आप देखोगे कि प्रमोटर की जो 71% की होल्डिंग है ये 70 से भी कम हो जाएगी। हालांकि गिरवी रखे हुए शेयर्स 3.75% है, पब्लिक के पास 3.51% की होल्डिंग है। देखो सरप्राइज, एफ आईल्स 21.04, बहुत बड़ी क्वांटिटी होती है भाई साहब एफ आईल्स की। और देखो यही तो एलिगेशंस इनके ऊपर लग भी तो रहे थे कि एलिगेशंस इनके ऊपर यही तो लग रहे थे कि भैया एफ आईल्स बड़ी क्वांटिटी में है और एफ आईल्स शक के घेरे में भी है। यहाँ पर डी आईल्स के पास 3.80% की होल्डिंग है, जिनमें से म्यूचुअल फंड के पास बहुत कम है, 0.12% ही है। इंश्योरेंस यहाँ पर और एल आई सी बहुत बड़ी क्वांटिटी लेकर बैठा है, 3.68% की होल्डिंग जो क्वांटिटी है वो इंश्योरेंस ही यहाँ पर लेकर बैठे हैं Adani Transmission में। देखो Adani Transmission का अगर मैं ग्राफ देख रहा हूँ तो वो लगातार एक डिक्लाइन ट्रेजेक्टरी शो कर रहा है, तो अभी कोई क्लियर साइन नहीं है यहाँ पर बाइंग का। लेकिन मुझे लगता है कि अगर आपको ये छः सौ पचास रुपये के आसपास या सात छः सौ पचहत्तर के आसपास मिलता है तो शायद ये सस्ता वहाँ पर हो सकता है। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। अगेन अदानी ग्रुप में निवेश करना एक बहुत बड़ा रिस्क है, तो अगर आप उस रिस्क को समझते हो तो ही यहाँ पर बाई करो। दूसरी कंपनी जो अदानी गैस है, और अगर मैं इसका ग्राफ देखूँ तो कहीं ना कहीं ये 650 के आसपास एक कूल ऑफ हो रहा है, एक अटेम्प्ट कर रहा है, एक कोशिश कर रहा है सपोर्ट बनाने की। और अगर जब तक ये लेवल इंटैक्ट है मेरे हिसाब से बने रहो। हालांकि बहुत टाइम लेगा ये तेज़ी दिखाने में, क्योंकि अभी बहुत सारी खबरें भी आ रही है, पॉजिटिव खबरें भी आ रही है, लेकिन फिर भी भागा नहीं है। हालांकि कल अच्छी रफ्तार आई थी पूरे अदानी ग्रुप में, लेकिन अगेन मैं मान के चल रहा हूँ कि अभी धीरे धीरे आपको पॉजिटिव खबरें ज़्यादा देखने को मिलेगी। और एक तारीख जो आपको याद रखनी है यहाँ पर, क्योंकि उस दिन बड़ा धमाका होगा, और वो है 18 जुलाई। अब 18 जुलाई को क्या है तो भैया एनुअल जनरल मीटिंग है इनकी। जैसे रिलायंस की भैया बहुत बड़ी मीटिंग होती है, अंबानी जी आते हैं भैया सब कुछ बताते हैं, तो अदानी में भी वही केस चल रहा है, वही चीज़ चल रही है। गौतम अदानी आएंगे और बहुत कुछ बताएंगे, बहुत कुछ डिस्कस करेंगे अपने फ्यूचर प्लान्स को लेकर, अपने एग्जिस्टिंग कंडीशन को लेकर। तो, तो मेरे हिसाब से उस दिन कुछ बड़ी अनाउंसमेंट्स भी आपको देखने को मिल सकती है और कुछ कॉन्फिडेंस भी बिल्ड होता नज़र आ सकता है। तो मुझे लगता है कि 18 जुलाई तारीख याद रखनी चाहिए, क्योंकि उस तारीख को बहुत कुछ होने के चांसेस है यहाँ पर। तो अभी के लिए इतना कहूँगा कि अगर है तो रखे रहो, ठीक है, है तो रखे रहो। और जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, जल्दबाजी मत करना यहाँ पर। और मुझे लगता है कि थोड़ी सी ही क्वांटिटी ऐड करना, ज़्यादा बड़ी क्वांटिटी खरीद के मत बैठ जाना, ताकि अगर मान लो कि गिरावट आती है तो नीचे के लेवल पे एवरेज करने के मौके मिलेंगे, क्योंकि अभी बाज़ार ऑल टाइम हाई पे बैठा है। भले ही हम बीस हज़ार निफ्टी की बात कर रहे हो, लेकिन उससे पहले वह थोड़ी बहुत डुबकी ज़रूर लगाएगा और ऐसे में पूरे बाज़ार में अगर जब भी करेक्शन आएगा खरीदारी के मौके बनेंगे और अदानी ग्रुप में भी बनेंगे वहाँ पर। तो पैसा है तो रखो, धीरे धीरे ऐड करो, कोई जल्दबाजी नहीं है। और 18 तारीख मुझे लगता है कि बहुत सारी अनाउंसमेंट हो सकती है, हालांकि उससे पहले से ही कोई कई सारी उड़ती उड़ती खबरें भी आना शुरू हो जाएगी और 18 को देखेंगे कि क्या कंफर्मेशन आता है, क्या क्या आता है, इनके डेट को क्या अपडेट है, कंपनी का फ्यूचर प्लान कौन सा है, कंपनी क्या क्या कर रही है, क्या क्या सोच रही है, वो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। ओवरऑल Adani Transmission और अदानी गैस अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो रख सकते हो, पैनिक में आकर बेचने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, अगर ऑलरेडी है तो एवरेज करने के मौके अभी नहीं ढूंढने चाहिए, इंतज़ार करो यहाँ पर। और लेकिन जब तक बात है फ्रेश बाइंग की, यहाँ से अगर मान लीजिए कि और 5-6% की गिरावट आती है तो धीरे धीरे, अगेन मैं कह रहा हूँ एक साथ मत खरीदना, रिस्की कंपनी है, बॉटम कहाँ बनेगा कोई नहीं जानता, तो धीरे धीरे ऐड करने के मौके बनेंगे। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। उससे पहले एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं जहां पर आप एक क्लिक में फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग पेनी स्टॉक को ढूंढ सकते हैं, अच्छा डिविडेंड पे करने वाली कंपनी ढूंढ सकते हैं। इसके अलावा जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं ना, वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा पोर्टफोलियो तक आप चेकआउट कर सकते हैं। और इनके पोर्टफोलियो में कई बार ऐसे ऐसे शेयर्स होते हैं जिसका नाम तक हमने सुना नहीं होता है। तो जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और मेरा Coupon Code यूज़ करेंगे तो और, और ज़्यादा फायदे में रहेंगे। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Adani Transmission और Adani Total Gas दोनों के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.